हेलो फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों को बताएंगे लंब अक्ष प्रमेय क्या होता है और साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि जड़त्व आघूर्ण क्या होता है। अगर आप इस वीडियो के अंत तक बने रहेंगे तो I hope इस टॉपिक पर जितने भी डाउट हैं सभी क्लियर हो जाएंगे। तो hello friends, this is Anshu and you are watching topic knowledge channel. तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। देखिए, इस लंब अक्ष प्रमेय को समझने से पहले हम जड़त्व आघूर्ण समझ लेते हैं। अगर हमें जड़त्व आघूर्ण समझ में आ जाएगा तो हम लंब अक्ष प्रमेय को तुरंत समझ जाएंगे। तो इसलिए चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं कि जड़त्व आघूर्ण होता क्या है। तो देखिए, जड़त्व आघूर्ण बहुत आसान है, अगर आप एक बार समझ गए तो। तो देखिए, यहाँ पर ये मान लिया एक अक्ष है, ठीक, कोई भी अक्ष इसको मान लीजिए, ये एक अक्ष है, ठीक। अब यहाँ पर आर दूरी पर एक एम द्रव्यमान का एक वस्तु रखा हुआ है और इसकी दूरी कितना है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी आर है, यानी आर दूरी पर एक एम द्रव्यमान का एक वस्तु रखा हुआ है। और देखिए, जड़त्व आघूर्ण जो होता है उसको हम आई से प्रदर्शित करते हैं, यानी जड़त्व आघूर्ण आई को कहते हैं, ठीक। तो और इस, इस अक्ष का जड़त्व आघूर्ण मान लिया आई है, ठीक। अब देखिए, ये जो जड़त्व आघूर्ण होता है और यहाँ पर ये जो वस्तु रखा हुआ है एम, एम द्रव्यमान का वस्तु है, तो उसका वस्तु का द्रव्यमान और यहाँ पर जो इसके बीच की दूरी होता है अक्ष से और वस्तु तक की जो बीच की दूरी है वो आर है। जड़त्व आघूर्ण ये कहता है कि जो अक्ष है उस अक्ष से आर दूरी पर जो एम द्रव्यमान का वस्तु रखा हुआ है उस वस्तु का जो द्रव्यमान है एम, ठीक, वो और उसके बीच की जो दूरी आर है वो आर के वर्ग के गुणनफल के बराबर होता है। जड़त्व आघूर्ण कहता है कि जो द्रव्यमान होता है और जो आर होता है उसके बीच की दूरी होता है, दूरी के वर्ग का जो गुणनफल होता है वो क्या होता है, जड़त्व आघूर्ण होता है। और अगर यहाँ पर मैं आपसे कह दूं कि ये पूरा एक कण के अंदर मान लिया यहाँ पर है ऐसे, तो ये कण बहुत से कणों से मिलकर बना होता है, यहाँ पर भी कण, ये भी कण, यानी बहुत से कण से ये मिलकर बना होता है, ठीक। तो यहाँ पर इसके प्रत्येक कण पर इसका जो जड़त्व आघूर्ण होगा वो अलग-अलग होगा। तो ये तो हमने एक कण पर निकाला जड़त्व आघूर्ण। और अगर अब मैं आपसे कहूँ कि ये तो देखो एक कण का द्रव्यमान है, एक कण का जड़त्व आघूर्ण है, अगर मैं कहूँ कि सभी कण के द्रव्यमान का अगर आपको जड़त्व आघूर्ण निकालना है तो आप क्या करेंगे, आप सबको जोड़ देंगे, यानी एम आर स्क्वायर होता है, ठीक है, बराबर। तो और यहाँ पर M R square, M R square, यानी बहुत से कण है और यहाँ पर असंख्य कण है, कितना आप जोड़ोगे, तो सभी को जोड़ने से इस तरह से लिखने के बजाय आप यहाँ पर सिर्फ इसके आगे सिग्मा लगा दो और इसके बाद एम आर स्क्वायर लगा दो, तो इसका मतलब समझ में आ जाता है कि बहुत से एम आर स्क्वायर इसमें जुड़े हुए हैं, यानी कि सिग्मा का मतलब होता है जोड़। तो ये जो आपका जड़त्व आघूर्ण निकला है सिग्मा एम आर स्क्वायर, ये आपका संपूर्ण जड़त्व आघूर्ण है। तो साफ साफ फंडा, जड़त्व आघूर्ण का मतलब ये होता है कि अक्ष से कण तक की जो दूरी आर होता है उसका वर्ग और उस कण का जो द्रव्यमान होता है एम, उसके गुणनफल के बराबर होता है। जड़त्व आघूर्ण का मतलब यही होता है कि जो एम कण का जो द्रव्यमान एम है और उसके बीच की जो दूरी है आर है, उसके वर्ग के गुणनफल के बराबर होता है। अब देखिए ये तो जड़त्व आघूर्ण हो गया। अब चलिए हम आपको बताते हैं कि लंब अक्ष प्रमेय क्या होता है। तो देखिए लंब अक्ष प्रमेय कहता है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ये जो बना हुआ है इसको मान लीजिए यक्स अक्ष और इसको मान लीजिए वाई अक्ष और इसको मान लीजिए जेड अक्ष। तो देखिए आपका जो लंब अक्ष प्रमेय है वो ये कहता है कि किसी समतल पटल, कोई समतल ये पटल है, ठीक, उसका उसके तल के लंबवत, यानी कि ये तल है और इस तल के लंबवत, लंबवत का मतलब होता है कोई चीज़ जब ऐसे जब लंबवत होता है तो इसको क्या कहते हैं, लंबवत, ठीक। तो किसी तल के लंबवत अक्ष के परिता, अक्ष के परिता जो जड़त्व आघूर्ण है उसी के तल में स्थित दो लंब अक्ष, यानी इसका जो जड़त्व आघूर्ण है वो क्या होता है, इन दोनों यानी कि इसके बिंदु से ये जो दो अक्ष हैं, एक यक्स अक्ष है और इधर एक जेड अक्ष है, इन दोनों के जड़त्व आघूर्ण जो होता है उन जड़त्व आघूर्णों के योग के बराबर होता है इसका जड़त्व। तो देखिए इसको समझिए कि देखिए किसी समतल, मान लिया कोई समतल ये क्या है, पटल है और इसका तल यहाँ पर ये है, तो इसके तल के लंबवत, इसके तल के लंबवत जो अक्ष होता है उसका जो जड़त्व गुण होता है, यानी कि मान लिया आई हो गया, ठीक, वो ये क्या होता है, इन दोनों यानी ये जो दो हैं अक्ष हैं, इन दोनों अक्षों का जो जड़त्व आघूर्ण है उसके योग के बराबर होता है। यानी कि देखिए यहाँ पर जैसे कि इसका जड़त्व गुण क्या होगा, आई और वाई होगा, और इसका जड़त्व गुण क्या होगा, आई एक्स हो गया मान लिया, ठीक, और इसका ये जो अक्ष है इसका क्या जड़त्व गुण होगा, आई जेड होगा।
तो यहाँ पर लंब अक्ष प्रमेय कहता है कि इसका जो जड़त्व घूर्ण है ये क्या है, इन दोनों अक्षों के जड़त्व घूर्णों के योग फल के बराबर होता है। ठीक, तो ये है आपका लंब अक्ष प्रमेय। अब ये कैसे होता है, इसको सिद्ध कैसे करना है, अब मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि एग्जाम में ऐसे ही पूछता है कि लंब अक्ष प्रमेय को सिद्ध कीजिए, और बहुत पूछता है। अब देखिए, जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया है कि ये जो बना है ये क्या होता है, असंख्य कणों से मिलकर बना होता है। तो मान लिया इसका एक कण यहाँ पर है, ठीक, यहाँ पर इसका एक कण है। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है इसको मान लीजिए आर, यानी आर दूरी यहाँ से यहाँ तक की कण की दूरी मान लिया आर है, और इधर से जो इसकी दूरी है इसको मान लीजिए, देखो यक्स अक्ष पर इसको तो मान लीजिए यक्स मान लीजिए, ठीक, और यहाँ से इसकी जो दूरी है इसको कितना मान लीजिए, इसको मान लीजिए जेड मान लीजिए, ठीक। अब देखिए इसको नाम दे दीजिए ओ और इसको नाम दे दीजिए पी, इसको नाम दे दीजिए ए, इसको नाम दे दीजिए बी। अब देखिए यहाँ पर जो ये वाई अक्ष है, इस वाई अक्ष का जो संपूर्ण जड़त्व घूर्ण है उसको देखिए कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए वाई अक्ष के परितः संपूर्ण जड़त्व घूर्ण यहाँ पर लिखिए, तो देखिए संपूर्ण जड़त्व आघूर्ण, ठीक। तो संपूर्ण जड़त्व घूर्ण में मैंने आपको बताया था अभी कि क्या होता है, सिग्मा जुड़ जाता है। तो देखिए यहाँ पर वाई अक्ष का है तो इसलिए यहाँ पर लिखिए आई और वाई लिख दीजिए, आई वाई बराबर। अब देखिए यहाँ पर सिग्मा क्योंकि संपूर्ण का बात कर रहा है और इसका द्रव्यमान तो वही रहेगा क्योंकि कण, कण का द्रव्यमान यहाँ पर मान लिया m है, ठीक। अब देखिए ये वाई अक्ष पर है और कण इसका वाई अक्ष पर, ये कण ये यहाँ पर है और इसके बीच की दूरी देखिए कितना है, आर है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा आर स्क्वायर, ठीक। इसको समीकरण फर्स्ट मान लीजिए। अब देखिए अब यहाँ पर निकाल लीजिए, ये देखिए यक्स अक्ष का यक्स अक्ष है तो यहाँ पर लिखिए यक्स अक्ष के परितः संपूर्ण जड़त्व आघूर्ण। अब यहाँ पर यक्स अक्ष का निकाल लीजिए, उसके बाद वाई अक्ष सॉरी जेड अक्ष का निकाल लीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा यक्स अक्ष के परितः संपूर्ण जड़त्व गुण, सॉरी यहाँ पर संपूर्ण आप लिख लीजिएगा संपूर्ण जड़त्व गुण, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा आई यक्स बराबर कितना हो जाएगा सिग्मा एम, और देखिए यहाँ से कण का द्रव, कण का जो दूरी है वो कितना है, यक्स अक्ष है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा यक्स स्क्वायर, ठीक। और यहाँ से इसको समीकरण दूसरा मान लीजिए। अब यहाँ से निकाल लीजिए जेड अक्ष के परितः संपूर्ण जड़त्व गुण, तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, जड़त्व गुण यानी आई, और यहाँ पर सिग्मा हो जाएगा एम, और यहाँ से इसकी दूरी कितना है, कण की दूरी कितना है आर यानी जेड स्क्वायर है, तो जेड स्क्वायर कर दो और यहाँ पर कितना इसको समीकरण तीन मान लो। अब देखिए ये इतना कितने नब्बे अंश का कोण बन रहा है, तो देखिए यहाँ पर लिखिए समकोण त्रिभुज ओ यानी कि पी ओ ए में, तो यहाँ पर समकोण त्रिभुज पी ए ओ में यानी पी ए ओ में, तो देखिए यहाँ पर इसका जो कर्ण होगा ये कर्ण हो जाएगा, ठीक, इसका ये कर्ण हो जाएगा, तो यहाँ पर इसका कर्ण क्या हो जाएगा, ओ पी इसका कर्ण हो जाएगा। देखिए पाइथागोरस प्रमेय यहाँ पर लगेगा क्योंकि समकोण त्रिभुज में जो लगता है वो क्या लगता है, पाइथागोरस प्रमेय। अब देखिए यहाँ पर ये जो है ये कितना हो जाएगा, ये आपका आधार हो जाएगा और एक ये आपका हो जाएगा लंब हो जाएगा, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ए पी का स्क्वायर और उसके बाद क्या हो जाएगा प्लस का ओ ए का स्क्वायर। तो अब देखो यहाँ पर ओ पी यहाँ से यहाँ तक का दूरी कितना है, आर है, तो यहाँ पर इसके स्थान पर ओ पी कितना लिखेंगे हम, आर, और यहाँ पर स्क्वायर लगा, स्क्वायर लगाइए, और यहाँ पर देखिए पी जो है ए और पी की दूरी कितना है, जेड है, तो यहाँ पर जेड स्क्वायर हो जाएगा प्लस ओ ए की दूरी कितना है, ओ ए की। देखिए यहाँ पर ये जो है, यहाँ पर ये देखिए ये ऐसे ऐसे ऐसे, ये क्या हो रहा है, सम चतुर्भुज बन रहा है। चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं, यानी ये भुजा जितना है उतना ये भुजा हो जाएगा, तो यानी ये भुजा कितना हो जाएगा, यक्स हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ से ओ और ए की दूरी कितना हो जाएगा, यक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पर लिखिए दोनों तरफ सिग्मा एम से गुणा करने पर, दोनों तरफ सिग्मा एम से गुणा करने पर, तो जब यहाँ पर, अब आप यहाँ पर लिख दीजिए दोनों तरफ सिग्मा एम से गुणा करने पर, अब जब यहाँ पर सिग्मा एम से गुणा करोगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, सिग्मा एम आर स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पर बराबर सिग्मा एम जेड स्क्वायर हो जाएगा plus sigma M R square हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पर देखिए सिग्मा, देखिए सिग्मा एम आर स्क्वायर के स्थान पर कितना है, आई वाई है, और सिग्मा एम एक्स स्क्वायर के स्थान पर कितना है, सिग्मा एम एक्स स्क्वायर के स्थान पर आई यक्स है, और यहाँ पर देखिए सिग्मा एम जेड स्क्वायर के स्थान पर कितना है, आई जेड है। तो यहाँ पर आप इसका मान रख दीजिए यहाँ पर लाकर, तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा आई वाई हो जाएगा और इक्वल यहाँ पर क्या हो जाएगा, आई जेड हो जाएगा और प्लस इसके स्थान पर क्या हो जाएगा, आई, ये यहाँ पर यक्स है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये यक्स हो जाएगा। और यही आपको सिद्ध करना था। तो यहाँ पर लिखिए प्रूव्ड दैट इति सिद्धम, और यही तो आपको सिद्ध करना था, क्योंकि जो आपका लंब अक्ष प्रमेय है वो यही कहता है कि किसी समतल में उसका जो तल होता है उसके तल के लंबवत, उसके तल के लंबवत जो जड़त्व आघूर्ण होता है वो क्या होता है, वो जो उसके बिंदु से जो दो और अक्ष निकले होते हैं उनके जड़त्व आघूर्णों के योग के बराबर होता है। तो यहाँ पर ये सिद्ध हो गया। तो आई होप फ्रेंड्स आप लोग लंब अक्ष प्रमेय और जड़त्व आघूर्ण बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। और अगर आप लोगों को समझ में आ गया है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एवरीडे यहाँ पर एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो मिलते हैं। So thanks for watching and see you again in next video.